थाना सदर पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने सरकारी नौकरी के नाम पर ठगी करने वाले गैंग के एक आरोपी को धर दबोचा है बता दें आरोपी सरकारी नौकरी के नाम पर लोगों से रुपे लिया करता था और इसके साथ ही नियुक्ति पत्र को भी पोस्ट के जरिये डिलिवरी दिया करता था वहीं पुलिस ने कारवाही करते हुए आरोपी को गिरफतार कर लिया है सदर धाना पुलिस को बड़ी कारेवाही करते हुए एक बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने सरकारी नौकरी के नाम पर ठगी करने वाले गैंग के एक आरोपी को गिरफतार किया है पुलिस ने आरोपी के पास से फरजी दस्तावेच के साथ कई नियुक्ती पत्र बरामत किये हैं वही डी सी पी विकास कुमार ने बताया कि तीन अपरेल दो हजार तेईस को एक व्यक्ती द्वारा थाना सदर में मुकदमा दर्ज किया गया था जिसमें गैंग के एक व्यक्ती कुरा इदगा थाना शहागंज का निवासी है वहीं इसकी जानकारी डी सी पी विकास कुमार ने प्रैसवारता कर विस्तार से दी तीन चार दो हजार तेईस को वादी दोरा तहरीर दी गई थाना सदर में और उस तहरीर के आदार पर जाच करकर मुकदमा लिखा गया और उसमें उन्होंने बताया कि उनके साथ एक गिरों ने ठगी की है जो गिरों उनको नियुक्ती पत्र ढाक के माध्यम से उनके घर पे डेलीवर कराया है उनसे पैसे ले लिया है लेकिन वो नियुक्ती पत्र के जब जाच की गई तो नियुक्ती पत्र फरजी था इसी इकरम में ये मुकदमा लिखा गया था और मुकदमे में एक अभ्यूक्त जिसका नाम है मनोज पुतर काली चलन निवासी मोहनपुरा थाना सागंज का रहने वाला है इसे पुलिस ने गिरफतार किया है इसी गैन ने एक और फरजी वारा किया था फरजी नियुक्ती का नियुक्ती पत्र देकर फरजी वारा किया था उसमें भी व्यक्ति वांचित था और उसे इस मुकदमे विवी इसका रिमान बनाया कि ये लोग एक ऐसा फर्जी गिरो चलाते हैं जो कि लोगों को लालच देकर सरकारी नौकर दिलाने का लालच देकर एक मोटी रकम वसूल कर लेते हैं और विस्वास में लेने के लिए उनको फर्जी विक्ति उस बिभाग का अधिकारी बनकर मिलते भी हैं और फर्जी नियु प्राते दर्बर नियूस के लिए अगरा से दिपिका जादोनी